लागी का मार्ग और है लगे चोट काल जा करके।
सर नमस्कार।
नमस्कार सर, मेरा नाम Satya Narayan Vaishnav है।
क्या नाम है आपका? सर कहाँ से आए आप?
मैं राजस्थान भीलवाड़ा जिला।
सर Sant Rampal Ji Maharaj जी से जुड़ने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
सर मैं शिव जी की भी भक्ति साधना करता था और हनुमान जी की भी भक्ति साधना करता था, उपवास भी रहता था नवरात्रा में। उसके बाद मैंने मधु परमहंस जी से नाम दीक्षा भी लिया था। ये ये भक्ति साधना मैं करता था।
सर आपने मधु परमहंस जी से कितने साल तक नाम दीक्षा ली और उन्होंने आपको क्या भक्ति विधि बताई?
सर मधु परमहंस जी से नाम दीक्षा लेकर मुझे दो साल भक्ति साधना किया था और वो भ्रंगमता बताते थे, वो भंवरे की जैसे आवाज़ कान में किया था, तो उस भक्ति से मुझे कोई लाभ नहीं मिला और मैं ज़्यादा नशा करने लग गया, गांजा भी पीता था और ड्रग्स लेने लग गया था।
भक्ति करते करते?
हाँ, भक्ति करते करते मैंने उनसे नशा छोड़ने के लिए भक्ति के लिए गया था, लेकिन नशा मेरा ज़्यादा बढ़ गया था।
सर आपको Sant Rampal Ji Maharaj जी के बारे में कैसे पता चला?
सर मैं जब महाराष्ट्र में मेरा बिजनेस था तो वहाँ मुझे मधु परमहंस जी की भक्ति साधना करते करते बारह लाख रुपए का लॉस हो गया था। तो फिर मैं गांव में आ गया राजस्थान में। वहाँ मुझे मेरा एक मित्र था जो Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेकर भक्ति करता था। वो मेरा बचपन का मित्र था। उसने मुझे बोला कि परमात्मा इस धरती पर Sant Rampal Ji Maharaj के रूप में आए हुए हैं और आप भी वहाँ चलो, आपका सब कुछ सही हो जाएगा और आपका नशा भी छूट जाएगा। तो फिर मैं उनके साथ दिल्ली गया। मुंडका में Sant Rampal Ji Maharaj का आश्रम था, वहाँ से नाम दीक्षा लिया और उनके नियम भी मैंने देखे, फिर वो नियम मैंने फॉलो किए, उससे मेरा नशा छूट गया।
सर हम आपसे जानना चाहेंगे, आपने बताया कि आपने मुंडका दिल्ली से नाम दीक्षा ली। सर आपने नाम दीक्षा कब ली Sant Rampal Ji Maharaj जी से?
सर मैं चौदह सात दो हज़ार सत्रह में जुड़ा।
लेकिन सर उस टाइम तो Sant Rampal Ji Maharaj जी जेल में थे।
हाँ, Sant Rampal Ji Maharaj जेल में थे, वो मुझे पता था। फिर भी मैंने उन उनसे जो नाम दीक्षा ली, वो मंत्रों के जाप से मेरा धीरे धीरे।
सर आपको कभी ये फील नहीं हुआ कि आप एक ऐसे संत से नाम दीक्षा लेने जा रहे हैं जो भी जेल में है? कि आपको ये नहीं लगा कि आप किसी और संत से भी नाम दीक्षा लेते तो भी आपका नशा छूट जाता?
सर मुझे अजीब तो लगा था, लेकिन मैं मेरे पास वही कोई रास्ता नहीं था, मैं आत्महत्या करने वाला था। लेकिन वो मेरा जो कर्जा था वो दस बारह लाख रुपए, और मुझे कोई हेल्प नहीं कर रहा था उस समय। और उस समय Sant Rampal Ji Maharaj ने मेरा हाथ पकड़कर मतलब मुझे नाम दीक्षा दिया। तो उससे मुझे धीरे धीरे चार महीने में Sant Rampal Ji Maharaj ने सपने में आकर कहा कि बेटा तू जहाँ पर बिजनेस करता था वहाँ चला जा, और मैं आज वहीं पर बिजनेस कर रहा हूँ और मेरे बारह लाख रुपए का कर्जा भी चूक गया है।
Sant Rampal Ji Maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के बाद?
हाँ, Sant Rampal Ji Maharaj की दीक्षा लेने के बाद आज मुझे दो साल हो गए हैं। आज मुझे एक भी रुपया किसी को देना नहीं है।
और क्या क्या लाभ हुए?
और सर मुझे आ, मानसिक लाभ हुए। मैं मानसिक परेशानी में, नशे से मानसिक परेशानी में था, जिस कारण से मेरे घर में क्लेश हुआ करता था और भूत प्रेत की भी मेरे वाइफ को परेशानी थी, वो भी Sant Rampal Ji Maharaj की नाम दीक्षा लेने के बाद दूर हो गई।
सर, आप राजस्थान से बिलोंग करते हैं। राजस्थान में भूत प्रेत की बाधा से संबंधित ही बड़े बड़े मंदिर हैं, मेहंदीपुर बालाजी और भी बहुत सारे संत हैं, महंत हैं। आपको इन सभी संतों को, इन पूजाओं को छोड़कर Sant Rampal Ji Maharaj जी की शरण में जाना पड़ा। इसकी वजह क्या है कि आपको Sant Rampal Ji Maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के बाद लाभ मिला, यहाँ से लाभ नहीं मिला?
सर, मैं और भी संतों के पास और देवी देवताओं के पास गया था, लेकिन मुझे कोई लाभ नहीं मिला और मेरी परेशानी बढ़ती ही जा रही थी। उसके बाद भी मैंने एक शिव जी के जो भक्त है, वो काशी विश्वनाथ के वहाँ से हैं, उनसे भी नाम दीक्षा लिया, तो वहाँ से भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा और मेरी परेशानी बढ़ती ही गई। इस कारण से फिर मुझे Sant Rampal Ji Maharaj की पुस्तक जीने की राह मिली। वो पढ़कर मुझे ऐसा लगा कि भाई गुरुजी उसमें बताते हैं कि भाई संत संत गुरु, झूठे गुरु को त्यागने से कोई पाप नहीं लगता है। और फिर मैंने Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा ग्रहण की और उनके बताई हुई भक्ति साधना करने लगा।
सर, Sant Rampal Ji Maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के बाद आपका नशा छूट गया। सर, नशा हमारे देश में बहुत बड़ी एक समस्या है जो आज के दिन युवाओं के अंदर घर करती जा रही है। सर, सरकार बड़ी बड़ी योजनाएं लेकर आती है, नशा मुक्ति केंद्र भी खोलती है, लेकिन सर उसके बाद भी लोगों का नशा नहीं छुड़वा पाती है। आखिर Sant Rampal Ji Maharaj जी क्या जड़ी बूटी देते हैं, क्या दवाई देते हैं जिससे लोगों का नशा छूट जाता है?
सर, आजकल सरकार खुद खुद नशे के लाइसेंस इशू करती है, वो नशा क्या बंद करवाएगी। Sant Rampal Ji Maharaj है जो नशे के बारे में पूर्ण जानकारी बताते हैं कि नशे की उत्पत्ति कहाँ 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 से हुई और किस प्रकार से ये हमें आध्यात्मिक और मानसिक तरह से बीमार करता है। इस जानकारी की वजह से मेरा भी नशा दूर हुआ और मैं सभी युवा भाइयों से निवेदन करना चाहता हूं कि Sant Rampal Ji Maharaj द्वारा लिखित जीने की राह पुस्तक में नशे के बारे में पूरा विवरण दिया गया है कि वो नशे से गधे और घोड़े भी नफरत करते हैं और अपने को परमात्मा ने मानव जीवन दिया है। तो उस जीने की राह पुस्तक से मुझे नई जीने की राह मिली और मेरा नशा भी छूट गया।
सर, आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
सर, भगत समाज को संदेश तो मैं क्या दे सकता हूँ, मैं एक प्रार्थना करूँगा सभी संत रामपाल जी महाराज के ज्ञान को समझे और उनसे नाम दीक्षा लेकर अपना मानव जीवन का कल्याण करवाएं। यही मैं मानव समाज से और संपूर्ण विश्व से प्रार्थना करना चाहूँगा कि जल्द से जल्द संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ले और उनके ज्ञान को समझे।
जी धन्यवाद।
धन्यवाद।